नमस्कार इस वक्त की बड़ी ख़बर ये है कानपूर शूट आउट के मुख्या आरोपी गैंग्स्टर विकास दुबे को पुलिस ने उज्जेन से गिरफतार कर लिया है। विकास दुबे की गिरफतारी की पुष्टी की है। जिसमें सियो समीत आठ पुलिस वालों की मौत हो गई उसके बाद से विकास और उसकी पत्नी की तलाश में वुदुवार को राजिस्थान, हर्याना, दिली में चापी लगातार मारे जा रहे थे सूतर के मताबिक विकास और उसका साथ ही प्रभात फरीदाबाद की सेक्टर 87 में रिष्टेदार श्रमण की घर रुगे थे पहले उन्होंने होटल में रून बुक करवानी की कोशिश की लेकिन आईडी में फोटो क्लियर नहीं होनी की वज़े से नहीं करता है सूचना मिलने पर पुलिस ने चापा मारा पर विकास पहले से ही भाग गया था इसके बाद से ही यूपी समित कई राजियों के पुलिस विकास दुबे को गिरफतार करने के लिए दबश दे रही थी बीच में विकास के दिल्ली, NCR में छेपे होने की भी खबर आई थी लेकिन वो एक बार फिर पुलिस को चक्मा देकर भाग निकला था विकास के करीबी अमर दुबे को पुलिस ने एंकाउंटर में मार गिर आया था उसकी मौत के बाद पुलिस ने उसके पतनी खुश दुबे, पिता संजु और फसंजीव दुबे, शांते देवी, विने कुमार, श्यामो बाचपई, जहान यादव, वकेके शर्मा को भी गिरफतार कर लिया था अब फाइनल खबर ये आई है कि कानपूर शूट आउट का जो मुख्या रूपी है गेंग्स्टर विकाज उवे उसको पकड़ लिया गया है आपको ये खबर कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देशी जुना के अन्य बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें दरकश